तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको post office की टाइम डिपॉजिट scheme के बारे में बताऊंगा, जो कि आप लोगों को लगभग 8% तक का ब्याज दे देती है। कभी कभी ये 9% तक का भी ब्याज दे देती है। वो आप लोगों के समय के हिसाब से है, आप कितने टाइम तक का जो कि इसमें डिपॉजिट कर रहे हैं, इस स्कीम में कितना पैसा लगा रहे हैं, वो आपके ऊपर है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे post office को एक सिक्योर स्कीम माना जाता है। किसी भी चीज़ की अगर स्कीम खुली है post office में तो आप लोगों को वहाँ से कन्फर्म है कि आप लोगों को वहाँ पे रिटर्न जो कि मिलता है। वहीं अगर आप बैंकों में खुलवाते हैं तो कभी कभी अगर बैंक करप्ट हो जाती है तो आपने अगर ज़्यादा पैसा भी उसमें डाल रखा है तो आप लोगों का या तो अमाउंट वापस हो जाता है बिना इंटरेस्ट के, या फिर आप लोगों को 1 लाख रुपए जो कि दे दिया जाता है बैंक की तरफ से। लेकिन यहाँ पे आप लोगों का फिक्स अमाउंट जो कि फिक्स होता है, चाहे post office लूट जाए, बर्बाद हो जाए, आप लोगों को इतना इंटरेस्ट जो कि मिलना ही मिलना है। post office एक सिक्योर सारी चीज़ों के लिए माना जाता है। इन सभी चीज़ों के लिए यहाँ पे कोई भी स्कीम की एक श्योरिटी होती है कि आप लोगों को इतने दिनों में इतना जो कि रिटर्न मिलना ही मिलना है। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों से बात करूंगा कि post office की जो टाइम डिपॉजिट scheme है वो कैसे अलग है और कैसे आप लोगों को ज़्यादा इंटरेस्ट देती है अदर बैंक से। अगर आप बैंकों की तुलना करें post office से, तो अगर आप एफडी के साथ जाना चाहते हैं तो ये वीडियो जरूर आप लोगों को देखना। अगर आप एफडी खुलवा रहे हैं तो आप इस टाइम डिपॉजिट scheme को भी जान लें, post office के टाइम डिपॉजिट scheme को, कि क्या ये बेटर है बैंकों की एफडी से। तो अगर आप लोगों को इन दोनों में कंपैरिजन मिल जाए तो काफ़ी आसानी होगी आप लोगों को अपना डिसीजन लेने में। तो आप लोगों को लास्ट में मैं बता दूंगा कि इसमें कितना इंटरेस्ट मिलता है आपके बैंकों में। कुछ बैंकों के नाम भी बता दूंगा जहां पे आप लोगों को 7 दिनों से लेकर के 10 सालों तक के बीच में आप लोगों को कितना से कितना इंटरेस्ट मिलता है, आगे वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। तो अगर आप 18 साल के हैं या फिर आप 30 साल के हैं, 40 साल के हैं, 50 साल के हैं, तो आप इस जरूर वीडियो को देखिए। कोई भी उम्र की सीमा नहीं है इसमें, कोई भी इसमें अकाउंट खुलवा सकता है कितने भी समय के लिए, और इसमें अकाउंट की सीमा भी नहीं है, आप एक अकाउंट से ज़्यादा अकाउंट भी खुलवा सकते हो। चलिए इसके बारे में पूरी डिटेल में बात करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। और साथ में आप देख रहे हैं Indian fever channel और मैं हूं रवि, आप सभी का एक बार फिर से हमारे और आपके Indian fever channel में स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं post office time deposit scheme के बारे में। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं डॉक्यूमेंट्स की क्या जरूरत पड़ेगी। आप लोगों को सिंपली आधार, पैन कार्ड, जो भी एक डॉक्यूमेंट्स लगते हैं अकाउंट खुलवाने में, और साथ में आप लोगों की एक दो फोटोकॉपी लगेगी, आप लोगों की खुद की यानी कि फोटो लगेगी। आप लोगों को वहाँ पे जमा करना है किसी भी post office में, नियरेस्ट post office में आप खुलवा सकते हैं। और साथ ही अगर इसके समय सीमा की बात कर लें तो आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा समय के लिए पैसा लगाएंगे तो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। अगर आप 5 साल तक के लिए लगाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा, आप लोगों को आगे मैं बताऊँगा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ अकाउंट खुलवाने की सीमा, तो अकाउंट खुलवाने की सीमा यहाँ पे कोई भी नहीं है। अगर आप सक्षम है एक से ज़्यादा अकाउंट खुलवाने के, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो आप 8 अकाउंट भी खुलवा सकते हैं। इसमें कोई भी रुकावट नहीं है। आप आसानी से इसमें कई सारे अकाउंट खुलवा करके अपने सक्षमता अनुसार उसमें पैसे डालिए। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप एक साल के लिए टाइम डिपॉजिट scheme में पैसा लगाते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे 6.4% तक का ब्याज मिलेगा। अगर वही 2 साल तक के लिए अपना टाइम डिपॉजिट scheme में पैसा लगाते हैं तो आप लोगों को 6.5% तक का ब्याज मिलेगा। वही 3 साल के लिए आप लगाते हैं तो 6.9% तक का ब्याज मिलेगा। वहीं पे अगर आप 5 सालों के लिए पैसा लगाते हैं इसमें तो 7.6% तक का ब्याज आप लोगों को मिलेगा। ऐसे ही ये टाइम डिपॉजिट scheme थोड़ी बहुत आप लोगों को जितना समय सीमा आप इंक्रीज करते हैं उतना ज़्यादा आप लोगों को उससे ब्याज जो कि मिलने लगता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं कि अकाउंट खुलवाने की आप कितनी लिमिट रख सकते हैं, तो आप बता दें कि इसमें 200 रुपये की लिमिट रख सकते हैं और बाकी आप चाहे जितना पैसा इसमें लगाएं इसमें कोई भी लिमिट नहीं है, लेकिन मिनिमम आप 200 रुपये से अकाउंट जो कि खुलवा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे बात आती है कि अदर बैंक्स जो कि आप लोगों को कितना देते हैं, तो अगर हम SBI की बात कर लें, एक हफ्ते से लेकर के 10 सालों के बीच में आप लोगों को कितना टाइम डिपॉजिट या फिर फिक्स डिपॉजिट में आप लोगों को रिटर्न देते हैं, तो आप ये सारा आंकड़ा मैं आपको 7 दिन से लेकर के 10 सालों के बीच का आंकड़ा बता रहा हूं। तो अगर हम SBI की बात कर लें तो आप लोगों को 3% से लेकर के 6.2% तक का ब्याज मिलता है। वही केनरा बैंक की बात कर लें तो आप लोगों को 2% से लेकर के 6.4% तक का ब्याज मिलता है। HDFC आप लोगों को 3% से लेकर के 6.8% तक का ब्याज देती है। वहीं HDFC की अगर हम बात कर लें तो 2% से लेकर के आप लोगों को 6.3% तक की ब्याज देती है। ये FD की बात कर रहा हूं मैं, कभी कभी ये वेरी कर जाते हैं। इन पे डिपेंडेंसी आपको बता दूं कि ये आपकी डिपेंडेंसी प्राइवेट बैंकों की कई तो शेयर मार्केट्स पे होती हैं और कई इनके खुद के द्वारा बदलाव किए गए होते हैं। तो दोस्तों इस तरह कई सारे मैंने नीचे लिख रखी है अपने website पे जाकर के आप वहां पे देख सकते हैं, आप लोगों को और अच्छी खासी detail मिल जाएगी। अगर मैं ज़्यादा बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो मैं ये वीडियो को यहीं एंड करना चाहता हूँ। साथ में आप लोगों को मोटा मोटा एक बार और बता दूं इस टाइम डिपॉजिट scheme के बारे में post office के कि आप इसमें 200 रुपये से अकाउंट खुलवा सकते हैं, मैक्सिमम पैसा आप इसमें चाहे जितना लगा लें। दूसरा कि आपको आपके पास डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए जो भी आपके अकाउंट खोलने में लगते हैं। और तीसरा कि आपको नियरेस्ट post office में जाकर के विजिट करना है, वहां पे आप और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं इससे रिलेटेड। अगर आपको कहीं क्वेश्चन आती है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और चौथी बात जो कि यहाँ आती है कि आप इसमें एक से ज़्यादा अकाउंट खुलवा सकते हैं, इसकी कोई सीमा नहीं है कि आप एक ही अकाउंट खुलवा सकते हैं, इसमें एक से ज़्यादा भी आप अकाउंट खुलवा सकते हैं। अगर इन चारों के अलावा और कोई क्वेश्चन भी है नीचे आप लोगों के आपके माइंड में कुछ उठ रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी ये वीडियो शेयर करके दूसरों को भी बताइए कि टाइम डिपॉजिट scheme के साथ जाएं post office के, जो कि आप लोगों को अच्छा खासा रिटर्न दे देगी। एक शॉर्ट टर्म के लिए भी अगर आप एक साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आप लोगों को वहां से 6.4 तक का ब्याज जो कि मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा रिटर्न है। अगर आप FD में जाते हैं बैंकों के तो आप लोगों को उतना ब्याज नहीं, 4 से 5% तक का ही ब्याज मिलता है। तो यहाँ पे आप लोगों को टाइम डिपॉजिट scheme में पैसा लगा करके आपके पास जो भी पैसा है 500, 10,000, 1 लाख, 2 लाख, जितना भी पैसा है आप यहाँ से अच्छा खासा ब्याज उससे निकाल सकते हैं। मिनिमम 200 आप लोगों को अकाउंट खुलवाना ही है। आप जाकर के नियरेस्ट post office संपर्क कीजिए या फिर आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं अगर कोई क्वेश्चन हो तो। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो आप इसको लाइक जरूर करेंगे और साथ ही दोस्तों के साथ शेयर करके उनको भी बताएंगे। और इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को क्लिक करिए, क्योंकि मैं आप लोगों को इसी तरह के वीडियोस देता रहता हूं, जिससे कि आप बेल आइकन क्लिक करते हैं तो आप लोगों के पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचेगी, आप वीडियोस के साथ जुड़ सकेंगे और उस चीज़ का फायदा उठा सकेंगे। तो चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ इस तरह की और जानकारी के साथ मिलूंगा। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।